नमस्कार, आप देख रहे हैं News State, मैं हूं आपके साथ सोनी। सिनवार को खान यूनिस का कसाई कहा जाता था। उसे गाजा का लानदेन भी माना जाता था। वो गाजा पट्टी में खौफ का नाम बन चुका था। वो इंसानियत का सबसे बड़ा दुश्मन था। वो कितना क्रूर था और क्यों Israel उसे हमास का सबसे बड़ा खूनी दरिंदा कहता था और आईडीएफ उसके शातिर दिमाग से खौफ खाता था। इस रिपोर्ट में देखिए। बेगुनाहों से बेरहमी, महिलाओं के साथ दरिंदगी, बच्चों के साथ वहशी बर्ताव, सिनवार की क्रूरता दुनिया उसे इंसानियत का सबसे बड़ा दुश्मन मानती थी। सिनवार के हाथ बेगुनाहों के खून से सने थे। उसे ना जाने कितने बेगुनाहों के साथ बर्बरता की थी, इसलिए दुनिया उसे अलग-अलग नामों से जानती और पुकारती थी। कोई उसे खान यूनिस का कसाई मानता था तो कोई उसे गाजा का लानदेन कहता था और आतंक का हिटलर भी बताता था। वो सनकी था, खूंखार भी था और वो दरिंदा भी था। सिनवार का खौफ इतना ज्यादा था कि वो कब किसे मारने का फरमान जारी कर दे, ये कोई नहीं जानता था। 7 अक्टूबर को Israel में घुसकर हमास के आतंकियों ने बर्बरता की थी। उसके पीछे भी सिनवार का ही शातिर दिमाग था कि मौत के बाद हमास ने नए आका बने yahya sinwar ने Israel को चेतावनी देते हुए कहा था कि खुदा ने चाहा तो हम प्रचंड बाढ़ की तरह आपके पास आएंगे, हम आपके पास अनगिनत रॉकेटों के साथ आएंगे, हम आपके पास असीमित सैनिकों के साथ आएंगे, हम अपने देश के लाखों लोगों के साथ आपके पास आएंगे। आपको बता दें, yahya sinwar Israel को अपना सबसे बड़ा दुश्मन था। अपने खौफ बढ़ाने के लिए उसने आम लोगों के साथ साथ Israel के सैनिकों की भी हत्या की थी। उसका सिर्फ एक ही मकसद था, Israel को किसी भी तरह से बर्बाद करना ही उसके जीवन का एक मात्र मकसद था। उसने महज 19 साल की उम्र में 2 इजरायली सैनिकों और 4 फिलिस्तीनियों की अपहरण के बाद हत्या कर दी थी, जिसके चलते 1989 में सिनवार को Israel में गिरफ्तार कर लिया गया और करीब 22 साल तक सिनवार Israel की कैद में रहा। लेकिन 2011 में इजरायली सैनिक की रिहाई के बदले में 1000 से ज्यादा कैदियों की अदला बदली के दौरान सिनवार को भी छोड़ना पड़ा। जेल से छूटते ही उसने हमास को नए सिरे से तैयार करने का जिम्मा उठाया और Israel को दहलाने के हमले की नई-नई साजिशें वो रचने लगा। वो खुलेआम दुनिया के तमाम देशों को चेतावनी देने लगा। उसने ऐलान कर रखा था कि अगर पूरी दुनिया नहीं हटेगी, कार्रवाई नहीं करेगी और Israel को नहीं रोकेगी तो वो इस क्षेत्र में बड़े धार्मिक युद्ध के भड़कने का कारण होगा, जिससे मध्य पूर्व और पूरी दुनिया में अशांति और अराजकता का खतरा बढ़ेगा। वो इतना क्रूर था कि हमास से गद्दारी और Israel से वफादारी के शक में फिलिस्तीनियों तक को तड़पाकर मार रहा है।
इसलिए सिनवार को कई नामों से जाना जाता है। उसे कोई हमास का ओसामा बिन लादेन कहता था तो कोई उसे खान यूनिस का कसाई। Israel उसे आतंक का हिटलर कहता था। yahya sinwar की क्रूरता से कई किस्से खुफियात हैं। एक बार Israel के लिए जासूसी करने के शक में उसने एक शख्स को जिंदा दफना कर दिया था। उसमें सबसे ज्यादा खौफ की बात यह थी कि उसने चम्मच से कब्र खोदने का आदेश आरोपी के भाई को ही दिया था। साल 2015 में उसने रुपयों की हेराफेरी के आरोप में हमास के एक कमांडर को भी बुरी तरह से मौत की सजा दे दी थी। उसने ऐसे कई खौफनाक वारदात और करतूतों को अंजाम दिया है और करीब 40 साल में गाजा में आतंक की फैक्ट्री चलाता आ रहा था। सिनवार जितना खूंखार था उससे कई ज्यादा शैतान भी था। वो छोटे-छोटे बच्चों को अपनी तरह आतंकी बनाने की साजिश रचता था। लेकिन Israel ने आखिरकार इस दरिंदे को दफन कर ही दिया और इसी के साथ सिनवार की क्रूरता और बर्बरता को भी हमेशा के लिए खात्मा कर दिया। फिलहाल इस खबर में अभी के लिए इतना ही। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके आप ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।